हलो फ्रेंड्स, आयम भारती, वेलकम टू नमबर वन साइंस ग्लास आप इस चैनल पे माथमाटिक, साटस्टिक, कम्फूटर साइंस से लिए वीडियो देख सकते हैं आज की इस वीडियो में हम देखेंगे एरर वेटेड प्राइस रिलेटिव मेथड जो तो BAC और MST के लिए यूसफूल है आज वेल एस इंडियन साटस्टिकल सर्विस के लिए भी वो यूसफूल है तो चलिए स्टाट करते हम अपने आज की इस वीडियो को सबसे पहले हम बात करेंगे फॉर्मूला एरर, फिर सैंपल एरर, होमोजिनीटी एरर, वेटेड आवरेज ओफ राइस रिलेटिव मेथड तो चलिए स्टाट करते हम अपने आज की इस वीडियो को सबसे पहले हम बात करते हैं फॉर्मूला एरर की फॉर्मूला एरर कब आता है तो वहाँ पे फॉर्मूला एरर आता है फिर सैंपल एरर कब आता है जब हम सैंपलिंग कमोडिटी के प्राइस और कॉंटिटी इंडेक्स को हम कैल्कुलेट करते हैं तब सैंपल एरर आता है होमोजिनीटी एरर कब आता है जब हम comparison करते है two period में तब homogeneity error आता है फिर बात करते है weighted price relative method जो last methods of construction of index number में हमने देखा था कि two methods रहती है दोनों की unweighted और फिर weighted जिसमें हमने weighted में हम देखा था फिर यह है weighted price relative method यहाँ भी हम क्या करते है कि जो aggregate method है उसको हम calculate करते है अगर हम formula से देखा जाए तो for averaging price relative use arithmetic mean और geometric mean हम इन दोनों में से कोई भी use करते है तो price relative of commodity peak के लिए हम क्या use करते है कि P1 by P0 into 100 और weighted for the commodity यह हो गया price relative के लिए कि P1 by P0 into 100 जो हमने last की वीडियो में देखा था और weighted of the commodity W एकपस्ट हम क्या put करते है कि P0 की 0 मतलब price of base year into quantity of base year जिसको हम W करके put करते है फिर weighted price relative method में हम देखेंगे कि price index is given by using arithmetic mean अगर हम arithmetic mean की बात करते है तो स्री हम यहाँ पर put कर देंगे यहाँ पर हम W की जगा यहाँ पर हमने जो weight लिया था P0 की 0 हम यहाँ पर put करेंगे और उसके साथ हम आये लेंगे क्योंकि आयेत कमोडिटी है base year और quantity भी हम calculate कर रहे है तो P0 1 equals to summation P W by summation W फिर weighted price relative में अगर हम geometric mean से हम calculate कर रहे है तो P0 1 equals to product of P W to the power 1 by W अगर हम उसका analog लेते है तो 1 by W यह सामने आ जाएगा 1 by W का भी हम summation लेंगे summation over W summation W log P तो यह था complete आज का वीडियो जिसमें हमने देखा था error हमने errors देखे formula error, sample error, homogeneity error और उसके साथ साथ हमने देखा weighted price relative method उसके formulas देखे arithmetic mean और geometric mean I hope आपको मेरा वीडियो अच्छा लगा होगा अगर अच्छा लगा होगा तो like किजे अगर नहीं अच्छा लगा होगा तो dislike किजे dislike क्यों किया है वो भी मुझे comment box में बताईए अभी तक आपने मेरा वीडियो सब्सक्राइब नहीं किया होगा तो subscribe किजे और मेरे आने वाले वीडियो की notification देखिए Thank you